बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, निज़ाम ਕਰਨ ਚਲਾਵਣਾ ਤਾਂ ਹੈ ਪੁੱਤਰ, ਰੋਜ਼ੀ ਤੇ ਕਮਾਵਣੀ ਹੈ ਨਾ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੰਗਣ ਨਾਲੋਂ, ਪਿੰਨਣ ਨਾਲੋਂ ਆਦੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ, ਉਹ ਸਹੀ ਹੈ।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान MUAZ RANA आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं daily life pakistan। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं lahore के बहुत ही मसरूफ़ शाहराह पर, फ़िरोज़पुर रोड पर वाक़ चुंगी अमर सिद्धू के बिल्कुल करीब वाक़ है। नाज़रीन, हम यहाँ पर अम्मा hajan के पास, जो कि यहाँ पर इंतहाई तपती धूप में बैठी चाटी की लस्सी बेच रहे हैं। हम इनसे जानते हैं कि आखिर ऐसी क्या वजह बनी कि वो इतनी तपती धूप में यहाँ पर बैठी चाटी की लस्सी बेच रही हैं। नाज़रीन, यहाँ बिल्कुल हमारे साथ फ़िरोज़पुर रोड वाक़ है और यहाँ पर बिल्कुल कोई छत वगैरह कोई कुछ नहीं है, ऐसे तपती धूप में बैठी हुई हैं। नाज़रीन, आइए इनसे पूछते हैं कि आखिर ऐसी क्या वजह बनी। अस्सलाम वालेकुम अम्मा जी, क्या हाल चाल है आपका?
वालेकुम सलाम बेटा।
अम्मा जी, लोग आपको अम्मा hajan के नाम से जानते हैं यहाँ पर, इसकी क्या वजह?
हाँ जी बेटा, मैं उमरा ਕੀਤਾ है।
सिर्फ उम्र ही किया हुआ है?
हाँ जी, ਹੁਣ ਵੱਡੀ ਹੱਜ ਦੀ ख्वाहिश है, पैसे जमा कर रही ਹਾਂ, ਹਜ ਕਰਸਾਂ ਵੱਡੀ।
अम्मा जी, इतनी गर्मी भी यहाँ पड़ रही है तो कोई ऊपर छत वगैरह भी नहीं है, तो किस तरह गुजारा करती हैं?
ਬਸ ਸ਼ੁਕਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿੱਲਾਹ, ਨਿਜ਼ਾਮ ਕਰਨ ਚਲਾਵਣਾ ਤਾਂ ਹੈ ਪੁੱਤਰ, ਰੋਜ਼ੀ ਤੇ ਕਮਾਵਣੀ ਹੈ ਨਾ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੰਗਣ ਨਾਲੋਂ, ਪਿੰਨਣ ਨਾਲੋਂ ਆਦੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ, ਉਹ ਸਹੀ ਹੈ।
बिल्कुल, ये दूसरी लड़कियों के लिए भी बहुत ही मोटिवेशन बात है कि भाई ज़ाहिर सी बात है, जो घर में बैठी हुई हैं वो बाहर निकल के काम शाम कर सकती हैं। तो अम्मा जी, कि आपको यहाँ पर किसी किस्म की कोई तकलीफ़, कोई परेशानी, कोई LDA वाले आके तंग करते हों?
ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੁਛ, ਨਾ ਸਾਰਜੈਂਟ ਪੁੱਛਦੇ ਨਾ LD ਵਾਲੇ, ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਤੰਗ ਕਰਦੇ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ। ਮੈਂ 4-5 ਸਾਲਾਂ ਤੇ ਬੈਠੀ, 4-5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਲੱਸੀ ਵੇਚਦੀ ਨੂੰ।
अच्छा, तो अम्मा जी, आपकी रूटीन क्या है, कितने बजे आती हैं आप, क्या क्या पूरे हफ्ते में कितने दिन आती हैं यहाँ पे?
ਬੇਟਾ, ਮੈਂ ਛੁੱਟੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, 9 ਵਜੇ ਆਉਂਦੀ ਹਾਂ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 6 ਵਜੇ ਤੱਕ ਆਉਂਦੀ ਹਾਂ। 6 ਵਜੇ ਅੱਡਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ।
तो अम्मा जी, यहाँ पे आपका गुजारा हो जाता है?
ਹਾਂ, ਅਲਹਮਦੁਲਿੱਲਾਹ, ਰੱਬ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਅਹਿਸਾਨ ਹੈ ਬੇਟਾ।
अम्मा जी, इसके अलावा ऐसी क्या वजह बनी कि आपको ये काम करना पड़ा?
ਬਸ ਬੇਟਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪੁੱਤਰ ਇੱਕ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹਦੀ ਬੇਗਮ ਹੈਗੀ ਏ, ਤੇ ਫਿਰ ਮਿਹਨਤ ਤਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾ ਬੇਟਾ।
बिल्कुल।
ਸਹੀ ਹੈ, ਘਰੇ ਬਹਿਣ ਨਾਲੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਿਰਾਏ ਦਾ ਘਰ ਹੈਗਾ ਸਾਡਾ ਤੇ 12,000 ਕਿਰਾਇਆ ਭਰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬੇਟਾ।
अम्मा जी, इससे आपका घर का गुजारा हो जाता है?
हाँ जी।
तो आपके कितने बच्चे हैं अम्मा जी?
ਬੱਚੇ ਦੋ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ, ਤਿੰਨ ਮੇਰੇ ਪੋਤਰੀਆਂ ਪੋਤਰੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਨੂੰਹ ਹੈ।
अच्छा, तो
ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ। ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਬੇਟਾ, ਉਹ ਵੀ ਪਰਨਾ ਹੋਇਆ, ਉਹਦੇ ਘਰ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਧੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਅਗਾ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਤਿੰਨ ਮੇਰੇ ਪੋਤਰੇ ਪੁੱਤਰੇ। ਜਿਹੜਾ ਬੇਟਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ।
तो अम्मा जी, बड़ा बेटा क्या करता है आपका?
ਛੋਟਾ ਬੇਟਾ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਦਾਲ ਚਾਵਲਾਂ ਦੀ ਰੇਹੜੀ ਲਗਾਉਂਦਾ ਹੈ।
तो अम्मा जी, ये किस तरह बनाती हैं आप? कहाँ से सारा सामान लेके आती हैं, किस तरह मिल जाता है?
ਬੇਟਾ, ਇਹ ਨਾ ਦੁੱਧ ਅਸੀਂ ਲੈਂਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਦੋਧੀ ਕੋਲੋਂ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਜਾਗ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਉਹ ਰਿੜਕਨੇ ਆ, ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਮੱਖਣ ਕੱਢਣੇ ਆ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਘਿਓ ਲੈ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਮੱਖਣ ਲੈ ਜਾਂਦਾ।
अच्छा, आपका मक्खन का भी काम है?
ਹਾਂਜੀ, ਮੱਖਣ ਵੀ ਲੋਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਘਿਓ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਲੱਸੀ ਵੀ ਲੋਕ ਪੀਂਦੇ ਨੇ ਆ ਤੇ।
अम्मा जी, मकान आपका अपना है या किराए पे लिया हुआ है?
ਕਿਰਾਏ ਦਾ ਹੈ ਬੇਟਾ।
तो आपका किराया निकल आता है उसमें से?
ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਕੋਈ ਬੇਟਾ ਨਾਲ ਕਮਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਮੈਂ ਕਮਾਉਂਦੀ ਹਾਂ।
नाज़रीन, इस वक्त एक भाई हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं जो कि ऑलरेडी लस्सी पी रहे हैं, तो हम इनसे जानते हैं कि लस्सी का टेस्ट कैसा था।
अस्सलाम वालेकुम भाई। भाई, ये बहुत अच्छा टेस्ट है, मैंने फ़र्स्ट टाइम पी है। <coughs> मैंने नाम बड़ा सुना आंटी का कि इधर इनकी माशाल्लाह काफ़ी लस्सी बिकती है, काफ़ी लोग पीते हैं। आज मैं गुज़र रहा था इधर से तो मैंने कहा लस्सी मैं भी पी के चेक करता हूँ कैसी है, तो माशाल्लाह काफ़ी अच्छा टेस्ट है इसका लगा मुझे। ठीक है।
तो बहुत से लोग, बहुत से उनकी सोच ये है कि औरतें बाहर नहीं जा सकती, वो काम शाम नहीं कर सकती। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है, आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में?
पेट की खातर है ना, जो सब कुछ करना पड़ता है। ठीक है, पेट की खातर औरतें भी आजकल काम कर रही हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। ठीक है, आप मेहनत करनी है, मेहनत में कोई मेहनत नहीं है। वो भी तो औरतें हैं जो सड़कों पे झाड़ू लगा रही हैं। ये आंटी है माशाल्लाह, माँ जी अपनी बैठ के रोज़गार कमा रही हैं। ठीक है, इसमें कोई बुराई नहीं है। लोगों का एक तो फ़ायदा है, गर्मी की वजह से प्यास बुझा रहे हैं लोगों की। ठीक है, उसके अलावा माशाल्लाह अच्छा टेस्ट भी है इनका।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम जी भाई।
भाईजान, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है?
अल्लाह पाक, आप सुनाएं।
सर, आपने लस्सी पी, आपको टेस्ट कैसा लगा यहाँ का?
बहुत अच्छा टेस्ट है माशाल्लाह इसका।
भाईजान, यहाँ पे लोगों की सोच ये है कि औरतों को बाहर नहीं जाना चाहिए, काम नहीं करना चाहिए। आंटी यहाँ पर रोड के किनारे बैठी हैं, काम कर रही हैं, तो इस बारे में आपका क्या ख्याल है, क्या कहना चाहोगे?
भाई दरअसल वो काम कर रही है, अपनी मजबूरी की वजह से कर रही है। घर बैठे किसी ने उसको देना नहीं है, अपना कारोबार कर रही, किसी से मांगने से तो बेहतर है ना।
करने में कोई हर्ज नहीं है,
कोई हर्ज नहीं है इसमें, किसी को परेशानी नहीं है इस चीज़ की। वो अपना कारोबार अपनी कमाई कर रही है, मजबूरी के लिए कर रही है। शौक किसी को भी नहीं घर से बाहर निकलने का।
अम्मा जी, हमारी आवाम के लिए या हुकूमत पाकिस्तान के लिए कोई पैगाम हो आपकी तरफ से?
ਹਾਂਜੀ, ਬਸ ਅਵਾਮ ਦਾ ਕਿਹੜੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਘਰ ਬੈਠੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਵੀ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਲੱਗੀਆਂ ਫਿਰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਵਾਰਾ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬੇਟਾ। ਬਸ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਆਖਣੀ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ, ਬਸ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਲਵੇ ਉਹ ਚੰਗਾ ਹੈ।
और जो हमारी हुकूमत है उसके लिए कोई पैगाम?
ਹਕੂਮਤ ਬਸ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋ ਗਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੇਟਾ, ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ।
आइए नाज़रीन, अब हम भी पी पी के टेस्ट चेक करते हैं और आपको बताते हैं कि टेस्ट किस तरह का है इनका। नाज़रीन, इनका टेस्ट वाकई बहुत कमाल है। मैंने बहुत जगह से लस्सी पी है लेकिन ऐसा टेस्ट अभी तक कहीं से भी नहीं मिला। मैं आपको यही मशवरा दूंगा कि आप लोग भी विज़िट कीजिए और इनके पास आइए और ज़रूर पीजिए। इसी के साथ अपने होस्ट को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।